कई परिवर्तन जीवन में भी इतने महत्वपूर्ण होते हैं कि जिसका इंतजार हमें लंबे समय तक रहता है और एक वर्ष में ग्रहीय व्यवस्था में भी कुछ ऐसे परिवर्तन सामने आते हैं जो बहु प्रतीक्षित होते हैं। जिस तरह से 24 जनवरी 2020 एक तारीख थी जहां शनिदेव धनु से निकलकर मकरस्थ प्रवेश किए और वहीं पर अभी चलायमान है। तो 23 सितंबर 2020, 23 ऑफ SEPTEMBER 2020, ये वो तारीख रहेगी जहां पर राहु और केतु जो कि छाया वाले ग्रह हैं, पापी ग्रह हैं, सब्सटेंशियल पार्ट में जिनका एविडेंस नहीं है, हमेशा वक्रगत चलने वाले होते हैं। राहु अगर राशि स्थान में है तो केतु सप्तम में ही होंगे, राहु अगर द्वादश में है तो केतु षष्ठ में ही होंगे, यानी कि सप्तम से सप्तम की स्थितियों में ये दोनों ही ग्रह हमेशा चलायमान रहते हैं। तो 23 सितंबर 2020 को जब ये परिवर्तित स्थितियों में आएंगे तो प्रत्येक राशिवार क्रम में मैं कार्यक्रम लेकर उपस्थित रहूंगा। किंतु आज की ये विशेष चर्चा का विषय यही था कि जब अगस्त महीने की शुरुआत में मैं ये कार्यक्रम रिकॉर्ड कर रहा हूं, वहां से लेकर 23 सितंबर 2020 तक हमें इस समय की पहचान को किस तरह से अपने जीवन में लेकर आना है और परिवर्तनों में कितनी सजगता रखने की आवश्यकता है। मैंने जब मासिक राशिफल अगस्त का लिया था तब भी आपसे यही निवेदन किया था कि अगर आप व्यापारिक जीवन में किसी भी परिवर्तन का निर्णय लेना चाह रहे हैं, एड ऑन करना चाह रहे हैं बिजनेस को, या फिर किसी व्यक्ति विशेष को इंस्टेंट बेस के ऊपर साथ में जोड़ना चाह रहे हैं, इस समय बहुत ज़्यादा सजगता की आवश्यकता रहेगी। नौकरी पेशा जीवन में आप फैसिनेशन के साथ में जा रहे हैं किसी ऑफर की तरफ, या फिर आप फ्रस्ट्रेशन के साथ में किसी ऑफर को कॉम्प्रोमाइज के साथ में एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो क्या 23 सितंबर तक रुकना चाहिए या फिर हम अभी ही गंतव्यशील हो सकते हैं? ये एक महत्वपूर्ण बिंदु है। तो वहीं पारिवारिक जीवन के भीतर अगर हमको पारिवारिक वृद्धि की तरफ जाना है तब निर्णय किस हिसाब से इस समय में लेना होगा, या फिर प्रोफेशनल लाइफ और एजुकेशनल लाइफ में चलते हुए कोई रिलेशन डेवलप हुआ उसको घर परिवार के सामने रखना है, या अभी तक स्वयं ही निर्णय की ओर जाना है कि इस रिलेशन के साथ में क्या जीवन का मंगलाचरण देखा जा सकता है क्या। ये सारी ही जो सोचने वाली इकाई होती है इसमें कहीं ना कहीं राहु एक द्वंद्व देने वाले हो जाते हैं और जब भी परिवर्तनशीलता की ओर अग्रसर होते हैं तो मति को, यानी कि जो ब्रेनस्टॉर्मिंग की अप्रोच है उसको कहीं ना कहीं प्रभावित करने वाले हो जाते हैं। व्यक्ति की जो सोचने की तीव्रगामी स्थितियां हैं वो ऐसे भ्रम जाल के भीतर आ जाती है, उसे लगता है कि जो निर्णय मैं ले रहा हूं वो बिल्कुल सही है और इसमें कहीं पर भी मैं किसी का हस्तक्षेप बर्दाश्त नहीं करूंगा। आपने कई बार जीवन में ऐसे समय देखे होंगे जहां लोगों ने आकर आपको सलाह दी, हमें सलाह दी कि थोड़ा सा रुक जाना चाहिए, किंतु हम एक तीव्रगामी स्तर के ऊपर चल रहे थे। हमको लगा कि अगला व्यक्ति कहीं ना कहीं हमसे कुंठित है, किंतु वो कुंठित नहीं था, हमारे अच्छे के लिए सलाह दे रहा था। राहु और केतु ऐसी ही प्रभावी स्थितियों में होते हैं। सर्वप्रथम आप अपनी जन्म कुंडली में यह भी देखिएगा कि राहु की दशा का अंतराल शुरुआती स्तर के ऊपर तो अभी नहीं चल रहा है या फिर अंतिम अंतराल के साथ में तो स्थितियां अग्रसर नहीं है, ये भी चेक करना आवश्यक और उसी के साथ में निर्णय की स्थितियों को आगे लेकर आना चाहिए। कुल जमा जोड़ अगर आप व्यापारिक जीवन के अंदर कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय ले रहे हैं तो सर्वप्रथम ये ज्ञात करके रखिएगा स्वयं के लिए कि हमने इस डील को कितना पहले से खुद के लिए सोच कर रखा था और अब इसका आधार हमारे सामने किस तरह से है। तो सर्वप्रथम अगर मैं राशिवार क्रम में ही इस बात की चर्चा करूं तो आप देखेंगे कि मेष राशि के लिए यहाँ पराक्रम और पुरुषार्थ के ऊपर नियंत्रण रखने की आवश्यकता होगी। किसी व्यक्ति विशेष ने आपको ये कहा कि आप तो परिवर्तन की ओर चले जाइए, या फिर वो व्यक्ति लंबे समय से आपके लिए कोई ना कोई कॉन्स्पिरेसी क्रिएट कर रहा है, आप उसकी बातों के अंदर आ गए और हाथों हाथ उस व्यक्ति विशेष के साथ में संवाद में कटुता को स्थापित कर दिया। ऐसी प्रवृत्तियों से बचिएगा। नौकरी में कोई भी ऑफर आ रहा है उसको स्वीकार करने से पहले एक कैलकुलेटिव अप्रोच अपने भीतर रखनी होगी कि लॉन्गर टर्म में कितना बेनिफिट हमारे लिए रह सकता है। और वहीं पर क्योंकि शनिदेव आपके लिए टेंथ हाउस की पोजीशंस में चल रहे हैं, भाग दौड़ के सिरे बने हुए हैं, तो जो एग्जिस्टिंग फ्रेम है वहीं पर भाग दौड़ अगर बढ़ती है तो आपके लिए ज्यादा अच्छी स्थितियां रहेंगी। भ्रम का शिकार होने से बचना चाहिए। भाइयों के साथ में रिश्तों में कहीं पर भी कड़वाहट पनपी है तब भी हम ये प्रयास करें कि धीमापन रहे, भाग्य के साथ में सरोकार बने रहेंगे, किंतु भाग्य के भरोसे जोखिम लेने से यहां आपको बचना होगा। व्यापारिक जीवन के अंदर भी रुपए पैसे से संबंधित जो भी निर्णय होते हैं वहां पर भी अगर आप अपनी चाल को धीमा रखते हैं तो ये समय ज्यादा स्तरीय माध्यम के साथ में और मध्यम गतिविधियों के साथ में निकलने वाला रहेगा। वहीं वृषभ राशि के लिए इस समय यानी कि 23 सितंबर 2020 तक वाणी में नियंत्रण की आवश्यकता रहेंगी। कुटुंबी जनों के साथ में किसी भी तरीके के अवरोध या फिर पैतृक संपत्ति को लेकर कोई विवाद चल रहा है तब भी आप पूरे तरीके से यहाँ अपने व्यवहार में और जो व्यापारिक दृष्टिकोण भी होता है कुटुंब के साथ में जुड़ा हुआ, वहां पर भी बहुत ज्यादा धैर्य और सजगता रखकर चलिएगा। फाइनेंसेस के बेस के ऊपर किसी भी इन्वेस्टमेंट की तरफ जाना है, अभी आप सिर्फ प्लानिंग करें और कोई निर्णायक गतिविधि पहले से सोची हुई थी तो उस और आप गंतव्यशील हो सकते हैं। जो आकस्मिक परेशानियां होती है वो नियंत्रित रहेंगी, किंतु विदेश संबंधी कामकाज में भी आपको एक ठहराव की आवश्यकता यहां है।
रिसर्च और एनालिसिस संबंधी कामकाज जो थ्रेशोल्ड के ऊपर पहुंच चुका है और आप उसके एग्जीक्यूशन की लेवल की तरफ जा रहे हैं, किंतु मन में एक थकावट है, उकताहट है कि शायद हम नहीं पहुंच पाएंगे, ये भ्रम है। तेईस सितंबर तक यानी कि अगले 40 से 45-50 दिनों तक आपको स्वयं को नियंत्रित करके रखना होगा। मिथुन राशि, जिनको भी ढैया का अंतराल भी चल रहा है, संघर्ष जब लगातार प्रतिध्वनित होते हैं तो व्यक्ति कई बार ये सोचता है कि समय मेरा साथ नहीं दे रहा है, मैं किसी और व्यक्ति के साथ में अपने कार्य को बढ़ाता हूं, मैं परिवर्तन की ओर जाता हूं, किंतु यहां संघर्ष की गतिविधियां हैं। संघर्षों में स्वीकारोक्ति लेकर आइए और जो ये समय वृषभ और वृश्चिक में जब तक राहु और केतु नहीं आ जाते हैं, अपनी चाल के भीतर एक मध्यम गति लाकर रखिए, जो आपने पिछले 17-18 महीनों से अपने व्यापार को डेवलप करने का काम किया है, जिस तरह से उसको संजोया है, लोगों को साथ में चलाया है, अब कुछ ही वक्त है, वैसी ही गतिविधियों के साथ में आप चलते चले जाएं। कंफ्यूज होने वाली अप्रोच से बचिएगा और गृहस्थ जीवन की सलाह को सर्वमान्य करके चलिएगा। गृहस्थ की ओर से कोई भी जल्दबाजी अगर सामने निकल कर आ रही है, क्योंकि केतु सप्तम में विराजित है, तो उससे भी आपको रुकना होगा। नौकरी पेशा जीवन में बारंबार ये अंतर चेतनाएं सामने है कि हमारे लिए ले ऑफ की पोजीशन नहीं आ जाए, सैलरी कट की पोजीशन नहीं आ जाए, ऐसी सारी ही दुविधाओं से खुद को आप जितना दूर रखते हैं उतनी ही समझदारी यहां पर रहेगी। व्यापारिक साझेदारियों के अंदर भी तीव्रता दिखाने से बचना चाहिए। तो वहीं कर्क राशि, यहां आप देखिएगा कि जो अज्ञात भय के सिरे हैं वो ज्यादा बढ़ सकते हैं और जब अज्ञात भय बढ़ता है तो व्यक्ति कर्म से अपने मन को उचाट कर लेता है। और आपने कोई ऋण लिया था मान लीजिए किसी व्यक्ति विशेष से, उसको चुकाना है, किसी और व्यक्ति के पास में पहुंचते हैं, उससे सहायता लेते हैं, तो एक जगह से गड्ढा खोद के दूसरी जगह की मिट्टी से उसको भरते हैं और यही प्रक्रिया लगातार चलती चली जाती है। इससे बचें, स्पष्ट जवाब देने की ओर चलें, जिससे कि आपके अज्ञात भय भी इस समय में कम रहेंगे। भले ही मैं व्यापारिक दृष्टिकोण की बात करूं और भले ही आपके लिए व्यापार के साथ में जुड़े हुए व्यवहार की बात करूं, जो ये ट्वेंटी थर्ड ऑफ SEPTEMBER के बाद का समय रहेगा और अगले 18 महीने तक की जो गतिविधियां हैं, राहु और केतु की स्थितियां आपके लिए एक पॉजिटिव इंडिकेशन लेकर आएगी, किंतु तब तक खुद को संभालना, स्वयं को संगठित रखना, अपनी बातचीत के अंदर आशा का प्रवास रखना बहुत ज्यादा आपके लिए आवश्यक रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी स्थितियों के अंदर यहां एक संबल बना हुआ है, तो वहीं शत्रु हावी नहीं होने पाए, यहां शत्रु हावी तो नहीं हो पाएंगे, किंतु आप किसी भी तरीके का ऐसा स्टेटमेंट मत दीजिएगा, कोई ऐसा कार्य मत कीजिएगा कि आगे जाकर वो आपके साथ बदले की भावना से जुड़ने वाले रहें। तो वहीं सिंह राशि, शेयर मार्केट संबंधी निवेश के साथ या आकस्मिक धन लाभ के कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव और हस्तक्षेप रहा है। यहाँ महत्वपूर्ण निवेश में एक संभाल कर चलने की दरकार आपके लिए रहेगी। संतान पक्ष को अगर आप व्यापार में जोड़ना चाहते हैं तब भी थोड़ी से धीमेपन के साथ में चलिएगा। अगर वो नौकरी कर रहे हैं और आप अपने साथ में जोड़ने की एक प्रवृत्ति को लेकर आना चाह रहे हैं तब भी यहाँ समझदारी से निर्णय आप लें। नौकरी पेशा जीवन में कोई भी परिवर्तन सामने आ रहा है तो आप उसकी स्वीकारोक्ति की ओर जा सकते हैं। ये एक पॉजिटिव फ्रेम आपके लिए बना रहने वाला है। और वहीं व्यापारिक साझेदारियों में जल्दबाजी दिखाने से आपको बचना होगा। महत्वपूर्ण निवेश का अगर आपके ऊपर प्रेशर आ रहा है तो जहां हमने कैलकुलेशन पूरी कर ली है और 16 सितंबर के बाद से ऐसी कैलकुलेशन को अगर आगे बढ़ाया जा सकता है तब हम उस ओर जाएं, यानी कि 16 सितंबर से 23 सितंबर तक के समय अंतराल में ऐसे निर्णय फिर भी लिए जा सकते हैं। उसके पहले सावधानी की आवश्यकताएं रहेंगी। कन्या राशि, आजीविका का कोई भी नया माध्यम विकसित करना है वहां हमको रोक कर चलना होगा। प्रथम दृष्टिगोचर स्थिति यह दिखाई देती है। इच्छा शक्ति का अभाव नहीं है, किंतु इच्छा शक्ति हमको किस ओर लेकर जा रही है ये स्वभावगत स्थितियों में आप समझ कर चलें। प्रबंधन जो इतने लंबे समय से आपने किया है और स्वप्रबंधन की गतिविधियों की वजह से कई बार जो विजय आपने हासिल की है वहां पर भी गफलत सामने आने वाली नहीं रहे, ये भी मूल मंत्र रहे। यहाँ आपको घर परिवार की जो स्मृतियां हैं और घर परिवार की जो जड़ें हैं वो बहुत ज्यादा लालायित कर सकती है। आप किसी एक ओहदे के ऊपर पहुंच गए, किंतु मन में यह है कि सब कुछ छोड़ छाड़ के फिर से अपने घर परिवार के साथ में जुड़ जाता हूं, नेटिव प्लेस में जाकर रहता हूं। ऐसी प्रवृत्तियों में मेरा आपसे यहाँ यही निवेदन है कि जो ये अगले दो महीने का समय है इसको अपने मन को स्थिर करके निकालने की आवश्यकताओं के साथ में आप लेकर चलते हैं तो ज्यादा बेहतरी है। तुला राशि को भाग्य के ऊपर बहुत ज्यादा भरोसा करने से इस समय बचना चाहिए। तो वहीं जो व्यक्तिगत पराक्रम कई बार दिखाना होता है और वो हमारे लिए ही निराशाओं को लेकर आता है, उससे आप बचिएगा। भाइयों के साथ संबंधों में तलखियां निकल कर नहीं आए और रिश्तों की गणना में केतु की वजह से जल्दबाजी नहीं निकले, ये भी आपको ख्याल रखना होगा। जो स्पिरिचुअल प्रोग्रेस और दूरदर्शिता के साथ में कार्य करने की जो क्षमताएं आपने अपने भीतर विकसित की है उसको कहीं पर भी आप गौण करने वाले नहीं रहें। शिक्षा संबंधी किसी भी गतिविधि में आपने एक स्थिति को प्राप्त कर लिया है। राहु अब ऐसी दिग्भ्रमित करने वाली स्थितियां लेकर आ सकते हैं कि आपका मन फिर से उचाट हो जाए, उससे बचें।
नौकरी पेशा जीवन के अंदर यहाँ जो भी परिवर्तन आएंगे तो वो त्वरित गति के साथ में निकल कर आएंगे। तो अपनी सजगता को पूर्णकालिक स्तर के ऊपर बनाकर रखें। उसके दो बेनिफिट आपके लिए रहेंगे। पहला ये है कि अगर आप पूर्णकालिक तौर के ऊपर सजग हैं और जब आपको ढैया का अंतराल चल रहा हो और कोई भी परिवर्तन ऐसी रफ्तार के साथ में सामने आए और ये वंस इन अ वाइल की पोजीशंस का मौका हो तो उसको स्वीकार किया जा सकता है, किंतु कंफर्ट जोन बनने वाला नहीं रहेगा। ये भी मूल मंत्र अपने साथ में आप रख कर जरूर चलें। वहीं वृश्चिक राशि, जो औचक रूप से परेशानियां निकल कर आती है वो आपको परेशान कर सकती है और यहां पर जितनी परेशानियों की स्थितियां नहीं है उससे ज्यादा सोच के साथ में जो परेशानियां घूमती है वो आपको डिस्टर्ब कर सकती है, ये ध्यान रखिएगा। विदेश संबंधी कोई भी कार्य रुपए पैसों के महत्वपूर्ण लेन देन के साथ में जुड़ा हुआ है और आप फैसिनेशंस के साथ में निर्णय लेना चाह रहे हैं, वहां बचें। केमिकल इंडस्ट्री, कंस्ट्रक्शन संबंधी गतिविधि और ऐसे ही किसी कार्य विशेष क्षेत्र के साथ में आपका हस्तक्षेप रहा है तो वहां पर भी वृद्धि के संकेत आपके लिए रहेंगे, किंतु इस समय के भीतर अनजान व्यक्ति के ऊपर विश्वास करने से बचें। लॉन्गर टर्म की अप्रोच में आपको टाइम बाउंडेड कमिटमेंट किसी वर्क का करना है तब भी अपनी गणनाओं में बहुत ज्यादा सजगता बरतने की आवश्यकताएं आपको रहेंगी। धनुराशि, यहाँ लोगों की जो स्वार्थ परकता है व्यापार में वो इन महीनों में सामने आ सकती है। अगस्त और सितंबर में आप उसका ख्याल रखें। किसी व्यक्ति विशेष से पहले धोखा खाया है, जल्दबाजी में उसके साथ फिर से जुड़ने की ओर यहाँ न जाएं तो बेहतर ही है। केमिकल इंडस्ट्री के साथ में आपका जुड़ाव है या फिर एक तरह से जो सिक्योरिटी संबंधी कामकाज होते हैं वहां आपका हस्तक्षेप रहा है तो कुछ नए ऑफर्स आ सकते हैं, किंतु उनके अंदर हम कॉम्प्रोमाइज की पोजीशन के साथ में आगे बढ़ने वाले नहीं रहें। ये मूल मंत्र अपने मन के भीतर स्थापित करके रखिएगा। गृहस्थ जीवन को आपने लंबे समय से एक बॉन्डिंग के साथ में एस्टेब्लिश किया है जहां कहीं ना कहीं कटुता थी, तो अब फिर से भ्रम निकल कर नहीं आए। हम शंकाओं के साथ में और शक की स्थितियों के साथ में चलने वाले नहीं हो। जो बात बेसलेस है उसी का बेस अपनी फैब्रिकेशंस के अंदर क्रिएट करना और उसी के ऊपर अपनी सारी ही अवधारणा को बना देना, उससे स्वयं को बचाकर रखने की आवश्यकताएं रहेंगी। त्वरित गति में निर्णय एक अलग बात है, किंतु त्वरित गति में निर्णय के साथ ही साथ में फाइनेंशियल एस्पेक्ट की मेजर कैलकुलेशन को जोड़ना वो भी बहुत अलग बात है। तो दोनों को ही आप बहुत सार और संभाल के साथ में लेकर चलें। 16 अगस्त से लेकर 16 सितंबर तक का जो समय अंतराल है, यहां आपके लिए आत्मविश्वास की स्थितियों में वृद्धि रहेगी, किंतु वो अति आत्मविश्वास में बदलने वाला नहीं हो।
मकर राशि, यहाँ स्वास्थ्य के प्रति आपको जो नसों संबंधित रोग होते हैं उससे कहीं ना कहीं ध्यान रखना होगा। जिस एडिक्शन से बहुत मुश्किल से छुटकारा पाया था और स्वास्थ्य को फिर से हम संबल दे रहे थे, वो फिर से जुड़ने की ओर नहीं आए, तो हमको अपने खान पान पर, हमको अपने एडिक्शन की पोजीशंस के ऊपर एक नियंत्रण स्थापित करना होगा। ऋण अगर व्यापारिक जीवन के अंदर लेना है, जहां तक स्पष्टता नहीं है वहां तक हम बढ़ने के बारे में बिल्कुल नहीं सोचें। इंपोर्ट एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज जो कोई अन्य शहर के साथ जुड़ा होता है या आप स्टार्टअप के साथ में जाना चाह रहे हैं, इंस्टेंट बेस के ऊपर नौकरी से व्यापार की ओर शिफ्ट होना है। वजह क्या है कि फ्रस्ट्रेशन जॉब के अंदर बढ़ते चले जा रहे हैं, हम वहां अपनी पूरी डिटर्मिनेशन के साथ में नहीं है, फ्रस्ट्रेशन की वजह से निर्णय ले रहे हैं। तब भी आपसे यही गुजारिश करूंगा कि थोड़ा सा रुक कर चलने वाले रहें। कुंभ राशि के लिए यहां जो अपनी क्षमताओं के अंदर दिग्भ्रमित करने वाली स्थितियां होती है, जहां आप कमिटमेंट कर सकते थे कि हाँ ये मैं कार्य कर जाऊंगा, वहां पर भी आप मना करने वाली स्थितियों में आ सकते हैं, उससे बचिएगा। आपको अपनी क्षमताओं के ऊपर पूरे तरीके से भरोसा करके चलना होगा। शेयर मार्केट में इस समय अगर आप कोई भी निवेश कर रहे हैं, उसे छोटे-छोटे टुकड़ों के भीतर आप बांट कर रखते हैं तो स्वयं के लिए बेहतरी रहेगी। शिक्षा संबंधी गतिविधियों में मन उचाट हो सकता है। किसी भी रिलेशन को आपने डेवलप किया है तो वो रिलेशन यहाँ एक तरह से आपके लिए पॉजिटिव फ्रेम को दिखाने वाला रहेगा। मीन राशि के लिए इस समय अज्ञात भय की स्थितियों से बचना होगा और वहीं पर स्थायित्व संबंधी कामकाज में आपके लिए वृद्धि के संदेश निकलकर आ सकते हैं। माता स्थान के साथ कहीं पर भी दुराव बढ़ने वाला नहीं हो। नेटिव प्लेस में कोई व्यक्ति विशेष है या वहां से जुड़े हुए रिलेशंस हैं, वहां से जुड़ा हुआ कोई कामकाज है, अवरोध आ सकते हैं। झुक कर चलने में ही भलाई रहेगी। ईगो की पोजीशंस को जितना साइडलाइन करके रखेंगे उतनी ही स्वयं के लिए बेहतरी है। तो ये था इन दो महीनों के लिए जो राहु केतु के परिवर्तन से पहले की स्थितियों का है उसका हाल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ में हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।